जिले के प्राइवेट अस्पताल, क्लिनिक और डाइगनोस्टिक सेंटर को लेकर संजीदा नहीं है CMO कार्यारे द्वारा बार बार मांगे जाने के बाजू 220 सेंटर के संचालक सूचना नहीं दे रहे हैं इसके पुष्टी CMO डाक्टर शिरीकान तिवारी ने की है उन्होंने बताया कि बीते एक महीने से कोवीट टी का करण के लिए प्राइवेट चिकिस सेंटर और नर्सिंग होम से स्वासकर्मियों का बेवरा मांगा जा रहा है जिले में 667 ऐसे पंजीकरित केंज हैं जिने ये वेवरा भेजना था बार बार कहने के बावजूत केवल 478 केंज से वेवरा प्राप्थ हो पाया है उन्होंने बताया कि जनपस में संचाली सभी विद्या, आयूर्वेद, होमियोपैथी, यूनानी स्वास्तिकाईयों में कारेर स्वासकर्मी का बेवरा निर्धारित एक्सल सीट पर मेल करना था शासन की मन्शा है कि पर्थम चरण में सभी स्वासकर्मियों को परतिरचित किया जाए, राज अस्तर पर नियमित रूप से इसकी समीच्छा की जा रही है सरकारी अस्पतालों के स्वासकर्मियों का श्यत प्रतिशत विवराप्त हो चुका है इस दवरान सीमो डाक्टर श्रीकान तीवारी ने बताया कि दिले के प्राइवेट अस्पताल क्लीनिक और डाइगनोस्टिक सेंटर में से 70 फीसित के इंद्रों ने विवराप्त कराया है उन्होंने चेतावनी दी है कि जो केंद गुरुवार तक कर्मियों का विवराण उपलब नहीं कराएंगे उनका पंजीकरण ततकाल परभाव से निलंबित समझा जाएगा यदि वे चेत सकी कार करते पाए गए तो उन्हें अपजीकरित मानते वे कारवाई की जाएगी इस समझ में गुरक पुर्णियों से बात करते वे सेमों डाक्टर शिरीकान तिवारी ने कहा कुविड वैक्सिनेशन के लिए फ्रंट लाइन वर्कर और पहले फीज में हेल्थ डिपार्टमेंट के चाहे वो प्राइवेट के हों चाहे वो गॉवर्मेंट के हों बहुत लोवर तपके से यानि वाड़ वाय सुईपर से लेके और चिकत्सकों तक सबका बेवरा इखटा करके उसको ऑनलाइन फीट करना है जिससे कि हम यह प्लानिंग कर सकें कि हम कितनी वैक्सिन मगाएं कितनी वैक्सिन लगनी है और कहां कहां में लगाने की वेवस्ता क अर्बन पीएस्टी और हमारे ओफिस यह सब के बेवरा जुटा लिया गया है और इसकी 100% का चिकत्सकों से लेके और करबचारियों तक की लाइन लेस्टिंग तयार हो गई है प्राइविट हॉस्पिटल्स हमारे यहां 667 के करीब हैं सारा कुछ मिला के क्लिनिक्स डियाग कोनिक कंट्रैक्ट किया उनके अधेक्ष महामंत्री को भी बताया कि अविलम यह शाशन अस्तर पर मॉनिटरिंग हो रही अविलम आप अपने लिस्ट अपने कर्मचारियों की टोटल लिस्ट हमको महिया करा दें जिससे के बाद में अब फीडिंग शुरू होनी हम उसको फ अभी सेंटर्स को जो अपनी लाइन लिस्टिंग हमें नहीं दे रहे हैं आज शाम तक कल से हम उनकी क्लिनिक्स को और्टमेटिकली वह बंद समझें कि वह उसको नहीं खोल सकते यदि खोलते हैं तो हमारी तीन-चार टीम में मूव करेंगी और वह जहां भी पाया जाएगा तो फिर हम उसको बंद करेंगे और हो सकता है मुझे उनका लाइसेंस पर निरस्ट करना पड़े क्योंकि ये फ्रेंट लाइन वर्कर्स के हेल्थ में काम कर रहे हैं लोगों के और डॉक चिकत्सकों के चाहे वो प्राइवेट गवर्मेंट कोई भी हो कोरणा से बचाओं के वाक्सिनेशन उनका होना है इसके लिए एक अवायच चल रही है ये उनके भले का काम है फिर भी वह अपने करमचारियों के लिस्ट नहीं दे रहे हैं तो ये बहुत गंभीर बात है और इसको शाष्ण अस्तर पर बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है इसलिए हमने ऐसा ए झाल